अब बात करेंगे योगी के शपत प्लान की यूपी में शांदार जीत के बाद सब की निगाहें इस बात पर टिक गई है कि योगी कैबिनेट कैसी होगी कैबिनेट में कौन को नया चेहरा होगा और किसकी छुट्टी करती जाएगा और इसी को लेकर लखनाओं से दिल्ली तक मन्थन जा रही है एक बात तो साफ है कि योगी कैबिनेट में दाकतारों के लिए कोई जगे नहीं होगी जाती संतुलन दिखेगा तो 2024 की तैयारी भी दिखेगी जना देश आ गया है यूपी ने योगी पर विश्वास की बोचार कर दी है बीजेपी की जूली सीटों से भर दी है दस मार्च की तारिख आगे निकलाई है योगी आदित नाथ ने नामुम्किन को मुम्किन कर दिखाया है अब चुनोती है उमीदों पर खरा उतरनी की एक सक्षम और मजबूत टीम बनानी की खबर आ रही है कि नए मंत्री मंदल में नए चेहरों की अच्छी खासी तादाद हो सकती है पिछले कैबिनेट के 11 मंत्री चुनाओं हाट चुपी ले यानि मंत्रियों की अच्छी खासी वेकेंसी है नए मंत्री मंदल में जातिय संतुलन का खास ध्यान रखा जाएगा दागदार चेहरों पर दाउं लगाने का जोखिम बीजेपी मोल नहीं लेगी डिप्टी सीएम का पेंच अभी तक सुलज नहीं पाया है सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या केशव मौरे दोबारा डिप्टी सीएम होंगे इस बात पर सबसे ज़्यादा चर्चा और सबसे ज़्यादा कयास भी लगाए जा रहे है और आपको बता दें कि दिल्ली में हो रही सबसे बड़ी मीटिंग के मुद्दे में भी ये मुद्दा सबसे बड़ा है कि केशव मौरे का क्या होगा चर्चा ये है कि पार्टी किसी सूरत में केश्व मौरे के हारने के बावजूद उनके न तो चेहरे को कम करना चाहती है और नहीं उनका कद छोटा करना चाहती है नई टीम को लेकर योगी आदितनाथ दिल्ली में लगातार मंथन कर रही है योगी आदितनात, जेपी नड़ा और अमित शाह इन तीनों नेताओं की टीम फाइनल करने में एहम भूमिका निभाईगी बियल संतोष, राधा मुहन सिंग, स्वतंत्र देज सिंग, सुनिल बंसल, दिनेश शर्मा और केशव प्रसाद मौरी भी मंत्रियों के नाम फाइनल करने वाली टीम में हैं लखनों की सियासत में सबसे ज़्यादा चर्चा इस बात पर है कि इस बार योगी आदितिनात का मंत्रि मंडल कैसा होने जा रहा है तो जान लीजे, इस बार के मंत्रि मंडल में मुख्यमंत्री योगी आदितिनात की अपनी चाप भी दिखाई देगी प्रधान मंत्री क्या चाहते हैं ये भी दिखेगा जातियों का संतुलन साधा जाएगा छेतर को महतु दिया जाएगा और सबसे एहम ये होगा कि इस बार किसी तरह के दागी मंत्री मंडल में नहीं दिखाई देंगे यूपी में बहुत कुछ पहली बार हो रहा है योगी आदितनाथ ने कई मिठख तोड़े हैं नए नए लकीर खींच दी 2017 और 2022 के बीच गोमती में काफी पाने बह चुका है 2017 और 2022 की टीम में फर्क साफ साफ दिख सकता है नई टीम पर योगी की छाप जरूर दिखेगी योगी आदितनात चुनावी अभियान में साफ करते रहे हैं कि उनके प्राथमिक्ताईं क्या रहेंगी पानून विवस्था, अपराथ तंत्र पर चोड, महीला सुरक्षा, घरीबों को मुफ्त अनाज, सस्ता पानी, सस्ती बिजली, अच्छी सड़के, नए राजमार्द तमने का भी देखो, विकास भी कराएंगे, लेकिन बुर्डोजर रुकेगा नहीं, माफिया के ओपर बुर्डोजर सोटा रहेगा दंगाईयों के फोटों फिर से लगाएंगे, चौराए चौराए पर, और नोटीस जाएगी कि तुमने एक पे साल पहले दंगा किया था, अब बेटा समय आगया, इसकी भरपाई भी कर लो और इसलिए भाईयों बेनो, एक तरह विकास है, और विकास के साथ साथ माफिया के खिलाथ, बुर्डोजर भी है ये वही चला सकता है, जिसमें दम होगा बीजेपी ने यूपी की जनता के दिलों में उमीदों के जो कमल खिलाए हैं, उन्हें जमीन पर पुतारने की चुनोती है और ये तब ही पूरी होगी, जब टीम मजबूत और मुकमल होगी योगी आदितनात इसी कोशिश में लगे हैं क्यूंकि वो जानते हैं कि जब मुकाबला बड़ा और लंबा हो तो टीम का मजबूत होना बेहत जरूरी हो जाता है दिले में हिमान शुमिश्रा के साथ कुमार अभीशेग लखनो आज तक